Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप अपने Paytm से किसी के google pay अकाउंट में पैसों को भेजना चाहते हैं और आपको नहीं पता ये कैसे भेजते हैं और आपके पास उसकी upi id भी नहीं है google pay की, तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप किस तरीके से अपने Paytm अकाउंट से किसी दूसरे के google pay अकाउंट में पैसों को भेज सकते हैं और upi id की आपको ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। मैं आपको बिल्कुल नया तरीका बताऊंगा। ये तरीका आज तक आपको यूट्यूब पर किसी ने नहीं बताया होगा क्योंकि ये बिल्कुल ही नया है, अभी अपडेट हुआ है। तो फ्रेंड्स, वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो Paytm से google pay में पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए, किसी और को पैसे भेजने के लिए google pay में आपको upi id के बिना मैं सिखाने वाला हूं। तो ये बिल्कुल नया तरीका है। उसके लिए आपको बस google pay का बारकोड चाहिए सामने वाले पर्सन का जिसको आपको पैसे भेजने हैं। तो वो कैसे पता करते हैं बारकोड, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले हमें google pay की जो एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है। ठीक है, तो मैंने google pay की एप्लीकेशन को ओपन कर लिया। उसके बाद यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर में आपको अपनी प्रोफाइल वाले आइकन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, जो आपको आपकी फ़ोटो दिखाई दे रही है, आपको इस फ़ोटो के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने ये वाली स्क्रीन ओपन हो जाती है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको ये बारकोड दिखाई देगा। आपको सिंपल इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है और जिससे आपको पैसे मंगाने हैं अपने google pay में, उसको आपको अपना ये बारकोड भेज देना है। आपको upi id की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको सिंपल ये बारकोड स्क्रीनशॉट लेके उसको भेज देना है। तो मैंने इसका स्क्रीनशॉट लिया हुआ है। अब हम चलते हैं Paytm में, आप वहाँ से कैसे भेजने हैं पैसे तो मैं आपको सिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, हमें Paytm की एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो मैं सिंपल Paytm की एप्लीकेशन को यहाँ पे ओपन करता हूँ। तो ये Paytm का होम पेज खुल चुका है यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, सिंपल आपको यहाँ पे स्कैन एनी क्यूआर इस पे क्लिक करना है। ना आपको कोई upi id डालनी पड़ेगी, ना ही कुछ और डालना पड़ेगा। आपको सिंपल स्कैन एनी क्यूआर पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको स्कैन फ्रॉम गैलरी, हमने स्क्रीनशॉट लिया हुआ है, ये आपको वो स्क्रीनशॉट भेज देगा अपने बारकोड का। आपको स्कैन फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करना है। तो इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी और यहाँ से आपको वो बारकोड सेलेक्ट कर लेना है। आप जैसे ही इस बारकोड को सिलेक्ट करेंगे तो उसकी upi id ऑटोमेटिक आ जाएगी, उसका नाम भी ऑटोमेटिक आ जाएगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर नाम भी आ गया और नीचे उसकी upi id भी आ गई और यहाँ पे अमाउंट पूछ रहा है हमसे कितने रुपए भेजना चाहते हैं हम। तो हम जितने भी रुपए यहाँ पे भेजना चाहते हैं उसके google pay अकाउंट में वो हम यहाँ से डाल देंगे। जैसे मैंने हंड्रेड कर दिया। उसके बाद सिंपल आपको पे पे क्लिक करना है, ठीक है। तो जो भी आप अपने बैंक अकाउंट से उसमें भेजना चाहते हैं तो सिंपल आप पे पे जैसे ही क्लिक करेंगे, इस पे पे क्लिक करने के बाद आपके पास upi pin का ऑप्शन आ जाएगा, जो आपकी पिन होती है सिक्योर पिन। आप जैसे ही उस पिन को डालेंगे उसकी पेमेंट हो जाएगी, आपके बैंक से वो कट जाएंगे और वो उसके google pay अकाउंट में चले जाएंगे, ठीक है। मैं आपको ये प्रोसेस नहीं कर रहा आगे क्योंकि मुझे अभी नहीं भेजने हैं, पर आपको ये करना है, बिल्कुल सिंपल स्टेप है। इसके बाद सिंपल जैसे ही आप पे पे क्लिक करते हैं, जैसे आप किसी को फ़ोन रिचार्ज करते हैं या पे करते हैं, तो वो सिंपल वही प्रोसेस है यहाँ पे भी, ठीक है। आपको सिंपल पे पे क्लिक करना है, फिर आपकी पिन मांगता है, पिन के बाद पेमेंट हो जाती है। सिंपल वैसे ही इसमें भी वो उसके पास चले जाएंगे google pay अकाउंट में। तो फ्रेंड्स, अब आप ये अच्छे से सीख गए होंगे कि आप किस तरीके से अपने Paytm अकाउंट से किसी के भी google pay अकाउंट में पैसों को भेज सकते हैं और आपको upi id की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.